रोहित शर्मा के पास ऐसी टीम नहीं जो वनडे वर्ल्ड कप 2023 जीत सके। शोएब अख्तर का मानना है कि रोहित शर्मा के पास ऐसी टीम नहीं है जो वनडे वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीत सके। साल 2011 के बाद एक बार फिर से भारत में वनडे वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा रहा है। भारत के पास अपनी धरती पर दूसरी बार जबकि ओवरऑल तीसरी बार वनडे वर्ल्ड चैंपियन बनने का सुनहरा मौका है। एक तरफ जहां इस वनडे वर्ल्ड कप के लिए कई पूर्व दिग्गज भारत को फेवरेट के रूप में देख रहे हैं, तो वहीं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पूर्व तेज गेंदबाज शोएब अख्तर ने टीम इंडिया को लेकर ऐसी बात कह दी है जो वास्तव में बेहद चौंकाने वाली है। शोएब अख्तर के मुताबिक team India one day world cup 2023 जीतने के लिए फेवरेट नहीं है। शोएब अख्तर ने रेव स्पोर्ट्स पर बात करते हुए कहा कि रोहित शर्मा के पास ऐसी टीम नहीं है जो वनडे वर्ल्ड कप का खिताब जिता सके। उन्होंने कहा कि जब मैं रोहित शर्मा को देखता हूं तो मैं खुद से यह सवाल पूछता हूं कि क्या उसे सबसे पहले कप्तानी स्वीकार करनी चाहिए थी। मुझे लगता है कि रोहित शर्मा कभी-कभी घबराहट महसूस करते हैं और दबाव को अपने ऊपर हावी होने देते हैं। कप्तानी की दबाव आपको पंगु बना देता है और यही viratkohli के साथ भी हुआ था। यही कारण है कि आप कोई बड़ा टूर्नामेंट नहीं जीत पाते। शोएब अख्तर ने आगे कहा कि कोई गलती नहीं करे। और क्या रोहित शर्मा के पास विश्व कप जीतने वाली टीम है? एक बल्लेबाज के रूप में वह शायद viratkohli से अधिक प्रतिभाशाली है। वह एक क्लासिक बल्लेबाज है और जिस तरह से शॉट वह खेलते हैं वह हैरान कर देने वाला है। लेकिन कप्तानी के साथ क्या वह ऐसा करने में सक्षम है? उन्हें मुझे और हम सबको गलत साबित करने दीजिए, क्योंकि पूरा भारत इस विश्व कप में उनसे यही चाहेगा। उन्होंने कहा कि सब कुछ दबाव से निपटने के बारे में है। और क्या आपकी टीम में अब कोई ऐसा है जो सारा दबाव अपने ऊपर लेकर बाकी खिलाड़ियों को फ्री कर दे? ऐसा सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी कर सकते थे, लेकिन अब वह टीम में नहीं है। क्या रोहित शर्मा ऐसा कर पाने में सक्षम होंगे? तो ऐसा ही नए नए अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और शोएब अख्तर के कहे इस बात पर आपका क्या मानना है, कमेंट में जरूर बताएं।